तो हम Rahu और चंद्रमा की युति के बारे में बात कर रहे थे। जब भी ये युति आपके चार्ट में विभिन्न भावों में बनेगी तो आपको इस युति के किस प्रकार के रिजल्ट देखने को मिलेंगे। यहाँ इस वीडियो में बात करेंगे दूसरे भाव के बारे में। दूसरे भाव में अगर आपका Rahu और चंद्रमा की युति बन रही है तो ये आपके लिए कैसा रहेगा। देखिए, सबसे पहले तो आपको ऑलरेडी पता है कि ये ग्रहण दोष के नाम से जानी जाती है और यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा Rahu कितना मजबूत स्थिति में है और चंद्रमा कितना मजबूत स्थिति में है। अब चंद्रमा अगर अस्त भी हुआ तो भी Rahu के पास वो पावर है कि वो उसको बहुत ज़्यादा एक तरीके से ख़राब करेगा या उसके ऊपर ग्रहण लगा देगा, क्योंकि Rahu ऐसा ग्रह है जो सूर्य जैसे ग्रह को भी ग्रहण लगा सकता है, तो चंद्रमा तो उसके सामने कुछ भी नहीं है। अब यहाँ पे चंद्रमा जब भी Rahu के साथ स्थित होते हैं तो आपकी फीलिंग्स, आपके सोचने समझने का तरीका, आपके बात करने का तरीका, ये सब सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है। और Rahu चंद्रमा से जुड़ी हुई जो आपकी क्वालिटीज़ हैं उनको काफ़ी ज़्यादा एम्पलीफाई करने की कोशिश करते हैं। इस वजह से आप डे ड्रीमिंग करते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं, ओवर थिंक करते हैं। आप जो भी सोचते हैं वो प्रैक्टिकल में हो नहीं पाता लाइफ में, और उसके बाद आप काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, क्योंकि Rahu ने आपको वो बहुत ज़्यादा इच्छा दी हुई होती है जो कभी भी आपकी मिट नहीं सकती। तो अब आप ये देखें कि आपके चंद्रमा कौन से भाव के स्वामी हैं कुंडली में। चंद्रमा आपके जिस भी भाव के स्वामी होंगे उस भाव से जुड़े हुए रिश्तों से आपकी एक्सपेक्टेशंस बहुत ही ज़्यादा हाई रहेंगी, आपकी जो भावनाएं हैं उस भाव से जुड़ी हुई बहुत ज़्यादा रहेंगी, स्ट्रांगली जुड़ी हुई रहेंगी, और कहीं ना कहीं आपका जो मन है उस भाव से उठ नहीं पाएगा या वहाँ पर आप उतने ज़्यादा प्रैक्टिकल नहीं हो पाएंगे उस भाव से संबंधित कार्यों में। ऐसे में आपके उस भाव से जुड़े हुए रिश्तों के साथ आपका बहुत ज़्यादा मतभेद सामने आ सकता है। Rahu और चंद्रमा का साथ है दूसरे भाव में तो जातक काफ़ी ज़्यादा स्पेकुलेटिव तरीके से अर्न करने की तरफ जा सकता है, जिससे वो अपने प्रॉपर्टी, धन या अपना मेंटल पीस बहुत ज़्यादा खोएगा और जातक को लास्ट में हासिल कुछ भी नहीं होगा। इसके अलावा ऐसा चंद्रमा जब भी Rahu के साथ स्थित हो तो ऐसी कंडीशन में फैमिली के साथ और इवन अपनी माता-पिता के साथ बहुत ज़्यादा मतभेदों को दिखाता है, क्योंकि देखिए सेकंड हाउस में अगर ये कंजक्शन है तो जातक बहुत ही क्विकली धन अर्न करने के बारे में सोचेगा। अगर उसका कोई फैमिली बिजनेस भी हो तो उसको वो बहुत ही स्ट्रांगली ग्रो करने के लिए देखेगा और ये सब वो खुद ही कर रहा होगा, किसी दूसरे का वो सपोर्ट नहीं लेगा कभी भी। और एकदम यूनिक प्रकार के विचार आपके हो सकते हैं जब भी चंद्रमा और Rahu साथ हों तो। तो ये आपके मनोवैज्ञानिक रूप से आपके लिए अच्छा नहीं है, आपकी मेंटल पीस को काफ़ी डिस्टर्ब करेगा, आपको बहुत बड़ी-बड़ी इच्छाएं देगा और वो इच्छाएं आपको कभी भी पूरी होते हुए नहीं देखने को मिलेंगी इस लाइफ में। तो ऐसे में आपका मन बहुत जल्दी कुंठित हो जाएगा, फिर आप गलत निर्णय लेने के लिए प्रेरित हो जाएंगे। Rahu और चंद्रमा का साथ है तो माता के साथ प्रॉपर्टी वगैरह को लेकर, धन वगैरह को लेकर काफ़ी ज़्यादा मतभेद होने के चांसेस हैं।
इसके अलावा ज़्यादातर ऐसा जातक है वो गलत तरीकों का उपयोग करेगा अपनी सेविंग के लिए या अपने इन्वेस्टमेंट के लिए। ऐसे में आप काफ़ी लोगों को ऐसी स्थिति में देखेंगे जहाँ पर वो क्रिप्टो वगैरह में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या कोई बहुत ही रिस्की एसेट में वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं या वो रेगुलर इनकम के लिए डे ट्रेडिंग वगैरह कर रहे हैं। इसके अलावा लॉटरी, सट्टा वगैरह में भी ऐसे जातकों की रुचि पूर्णतया रहती ही है। इसके अलावा ऐसी कंडीशन में जब भी Rahu और चंद्रमा साथ हों तो अब आपको ये देखना पड़ेगा कि ये कंजक्शन कौन सी राशि में है और उस राशि के स्वामी के चंद्रमा और Rahu के साथ कैसे संबंध हैं। क्योंकि देखिए चंद्रमा जो है आपके इमेजिनेशन को दिखाता है, आपकी मेंटल पावर और आप, आपकी मेंटल स्किल को दिखाता है। ऐसी कंडीशन में हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा क्रिएटिव हों। अब इसमें आपके वाणी का जो प्रभाव है वो काफ़ी अहम देखने को मिलेगा, क्योंकि आप अपनी वाणी के माध्यम से भी काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिव वर्क कर सकेंगे। आप विभिन्न प्रकार की आवाज़ें निकाल सकेंगे। आप विभिन्न प्रकार के अगर कहीं भी अगर भाषण देने के लिए जाएं या कहीं बोलने के लिए जाएं किसी भी पर्टिकुलर विषय पर, चाहे फील्ड कोई भी हो, तो वहाँ पर आपकी बातों को काफ़ी ज़्यादा पसंद किया जाएगा, आपकी वाणी को बहुत ज़्यादा सुना जाएगा, आपकी बातों को माना जाएगा, क्योंकि Rahu आपकी वाणी को, आपकी बातों को काफ़ी ज़्यादा एम्पलीफाई करेगा। लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर Rahu कभी-कभी आपको ज़्यादा बातूनी बना देता है, आपको लालची बना देता है पैसे के लिए या धन के लिए। इसके साथ ही आपको सेकंड लॉर्ड को देखना पड़ेगा, आपके चार्ट में सेकंड लॉर्ड कैसी स्थिति में है। अगर बहुत ही मजबूत स्थिति में हुए तो निश्चित रूप से आप धनवान तो अवश्य बनेंगे अपने जीवन में कभी ना कभी, पर वो सारा का सारा पैसा मैनेज करने की क्षमता आप में नहीं होगी और आपका एक छोटा सा डिसीजन भी आपके उस पैसे को ख़राब कर देगा या उस पैसे को आप लुटा देंगे कहीं ना कहीं, या कहीं गलत जगह इन्वेस्टमेंट की वजह से आप लॉस खा लेंगे। तो अब आपके जो भी निर्णय हैं, जो भी आपके विचार मन में आ रहे हैं, उन सबको लेकर आपको ज़्यादा से ज़्यादा सतर्क होने की आवश्यकता रहेगी। इसके अलावा अगर हम दृष्टि संबंध के हिसाब से बात करें तो Rahu और चंद्रमा दोनों ही आपके आठवें भाव को एस्पेक्ट करेंगे सम्मिलित रूप से। ऐसी कंडीशन में आपको बहुत ज़्यादा आर्थिक अस्थिरता देखने को मिल सकती है। काफ़ी बार आर्थिक अस्थिरता की वजह से आप मेंटली डिस्टर्ब रहेंगे, अपनी फैमिली, अपने इन-लॉज के साथ आपके काफ़ी मतभेद हो सकते हैं इस मैटर को लेकर। इसके अलावा ऐसी कंडीशन में बार-बार जातक के कार्य क्षेत्र से संबंधित कुछ समस्याएं आती रहेंगी, या तो कार्य क्षेत्र में लगातार बदलाव होता रहेगा या उसका मेंटल पीस डिस्टर्ब होता रहेगा, काम की बाधाएं बहुत ज़्यादा आती रहेंगी। तो ऐसे कार्यों की तरफ आपको Rahu यहाँ आकर्षित कर सकते हैं और Rahu यहाँ पर आपको सडनली धनवान बनाने की तरफ आकर्षित करेंगे। ऐसे ऐसे बड़े-बड़े आपको सपने दिखाएंगे जो वास्तव में कभी आप पूरे कर ही नहीं सकते। इसके अलावा आपको रिसर्च वर्क, अकल्ट, तंत्र मंत्र या योगाभ्यास वगैरह ऐसी क्रियाओं की तरफ काफ़ी तेज़ी से लेकर जाएंगे।
यहाँ पर अगर ये कंजक्शन शुक्र की राशियों में हो, जैसे कि वृषभ राशि या तुला राशि में, तो ये कंजक्शन कुछ हद तक आपके लिए ज़्यादा अच्छा साबित होगा और आप एक बार धनवान अवश्य बनेंगे। अगर ये बुध की राशियों में हो तो आप बहुत ही सोच समझकर निर्णय लेने वाले होंगे, लेकिन कभी ना कभी आप कोई ऐसी बड़ी गलती अवश्य करेंगे। आप थोड़े बिजनेस माइंडेड होंगे। इसके अलावा आपकी वाणी काफ़ी मैनिपुलेटिव हो सकती है। अगर चंद्रमा की खुद की राशि में ये कंजक्शन हुआ तो आर्थिक अस्थिरता ज़्यादा देखने को मिलेगी। अगर अग्नि तत्व राशियों में, जैसे कि लियो में या एरीज में मान सकते, तो ये कंजक्शन की वजह से आप काफ़ी क्विकली डिसीजन लेंगे, बिना सोचे समझे काफ़ी फास्ट चलेंगे अपने डिसीजन की वजह से, और ऐसे में कोई बड़ा नुकसान करेंगे अपने लिए। तो अग्नि तत्व राशि में अगर ये कंजक्शन है तो अपने व्यवहार को लेकर, अपनी वाणी को लेकर भी आपको ज़्यादा से ज़्यादा सावधान रहने की ज़रूरत है। अगर हम Rahu की दृष्टियों की बात करें तो Rahu सबसे पहले आपके सिक्स्थ हाउस को एस्पेक्ट करेंगे। इससे जातक अपनी डेली लाइफ को लेकर हमेशा चिंतित रहेगा, कभी भी वो अपनी डेली लाइफ को स्थिर नहीं देख सकेगा। बार बार या तो उसके वर्क प्लेस में कुछ चेंजेज आते रहेंगे या उसको कोई ऐसी स्थिति का सामना करना पड़ेगा जहां पर उसके बॉस या आपके जो कलीग हैं वो आपके अगेंस्ट होते जा रहे हैं, और आपका कोई ना कोई ऐसी समस्या अवश्य आती रहेगी जहां पर आप ठीक प्रकार से कंडीशंस को फेस नहीं कर पा रहे, आप काफ़ी लीगल मैटर में फंसे हुए हैं या कोई ना कोई ऐसे झगड़े में, विवाद में आप फंसे हुए हैं जहां पर आपको काफ़ी लॉस होगा। आपकी मेंटल पीस तो डिस्टर्ब होगी ही, आपको धन के मामले में भी काफ़ी नुकसान देखने को मिल सकता है। इसके अलावा कभी-कभी आप बिना सोचे समझे कोई लोन वगैरह ले लेंगे या कोई लायबिलिटी अपने ऊपर ले लेंगे जिसको आप पूर्ण करते समय काफ़ी ज़्यादा नुकसान में चले जाएंगे। तो यहाँ पर धन संबंधी निर्णय, प्रॉपर्टी संबंधी निर्णय और आपसी संबंधों को लेकर जो भी आपकी एक्सपेक्टेशन है उनको काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल करने की आवश्यकता आपको पड़ेगी। फिर Rahu क्योंकि आठवें भाव को देखते हैं तो ऐसा Rahu आपकी वाणी को और आपको काफ़ी मिस्टीरियस बनाएगा। आपके मन में बहुत सारे ऐसे गोपनीय विचार चलते रहेंगे जो कभी-कभी आपको मानसिक रूप से काफ़ी ज़्यादा डिस्टर्ब भी करेंगे। तो ऐसी कंडीशन में आपको ऐसा Rahu ज़्यादातर आध्यात्म में, ज्योतिष वगैरह में, तंत्र मंत्र में, इस प्रकार की क्रियाओं में ज़्यादा रुचि दे सकता है। आपको किसी भी प्रकार के गुप्त विद्या में बहुत ज़्यादा रुचि रह सकती है, लेकिन आप अपनी वाणी का प्रयोग करके जो कुछ भी आपने सीखा है, समझा है या जो कुछ भी आपने ज्ञान प्राप्त किया है उसको दूसरों को ज़रूर बताएंगे, पर काफ़ी मैनिपुलेटिव तरीके से। इसके बाद Rahu का दृष्टि आपके टेंथ हाउस पर रहेगा। ऐसे में जातक अपने कैरियर को लेकर हमेशा चिंतित रहेगा। अगर चंद्रमा कमजोर स्थिति में है, अच्छी स्थिति में नहीं है दूसरे भाव में, तो जातक अपने कैरियर के लिए जो भी प्लानिंग करेगा उसको वो कभी भी पूरा नहीं कर सकेगा और कैरियर की चिंता हमेशा जातक को बनी रहेगी। उसको अपने उच्च अधिकारियों से भी सपोर्ट नहीं मिलेगा, या वो काफ़ी फ्रॉड जैसे कार्य करने वाला हो सकता है, या अक्सर वो अपने काम में बहुत सारी गलतियां करेगा जिससे उसकी नौकरी पर तलवार लटकेगी।
तो कहीं ना कहीं आपको धन संबंधी मामले, करियर संबंधी मामलों में बहुत ही ज़्यादा सावधानी रखने की ज़रूरत है ये कंजक्शन के होते हुए। और आपके फैमिली के साथ आपके मतभेद ना हो, आपकी माताजी के साथ आपके मतभेद ना हो, और जो भी आपके जीवन में जो कुछ चलेगा, जिस प्रकार की घटनाएं होंगी, उसको लेकर आपके मानसिक शांति बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब रहेगी। हालांकि ये कंजक्शन के होते हुए कुछ अच्छे परिणाम ये हैं कि जातक में कुछ ऐसी विचित्र क्षमता होगी, उसमें एक तो बहुत ही इमेजिनेशन की क्षमता अधिक होगी और उसमें कुछ इस प्रकार की स्किल होगी जिसकी वजह से वो काफ़ी इमेजिनेटिव होगा और वो डांस वगैरह में, सिंगिंग वगैरह में बहुत अच्छा कर सकता है, या वाणी से जुड़ा हुआ कोई भी टैलेंट हो उसमें वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकेगा।